हेलो जी, Radhe Radhe, welcome to little little. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मठे के आलू। तो शिवानी कुमारी से हाँ जी बिल्कुल Shivani Kumari Wale Matha k AAloo। आप लोगों ने शिवानी दीदी के वीडियो में देखा होगा मठे के आलू, मठे के आलू। तो बहुत सारे व्यूवर्स ने शिवानी दीदी से पूछा कि दीदी बताओ मठे के आलू कैसे बनते हैं। तो शिवानी दीदी ने तो नहीं बता पाया, उन्होंने तो सस्पेंस रखा उनके मठे के आलू का। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ही बता दूँ। तो ये देखिए मैंने आलूओं को धोकर कुकर में रख लिया था और उनको तीन सीटी लगा के उबाल लिया है। अब मैं आलूओं का गर्म पानी अलग करके उनको छलनी में निकाल लूँगी और उनको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने दूँगी। उनको थोड़ी देर के लिए जब आलू ठंडे हो जाएँगे तब मैं उनका छिलका अलग कर लूँगी। अब देखिए पाँच मिनट बाद आलू ठंडे हो चुके हैं और अब मैं इनका छिलका उतार के इनको आलूओं को अच्छे से साफ़ करके रख लूँगी। मठे के आलू सच में बहुत टेस्टी लगते हैं। आपने देखा होगा शिवानी दीदी के यहाँ तो शादी वादी सब में सिर्फ मठे के आलू बनाए जाते हैं। हमारे यहाँ पे भी हम लोग तो पूड़ियों से भी मठे के आलू, पूड़ी के साथ भी मठे के आलू खा सकते हैं। और मठे के आलू आप बना कर देखिएगा, ट्राई करिएगा, सच में बहुत अच्छे लगते हैं। चावल के साथ खाओ या रोटी के साथ खाओ, एकदम खट्टे चटपटे मठे के आलू की रेसिपी बहुत अच्छी होती है। आप ज़रूर बनाइएगा मेरे मठे के आलू को देख करके। तो मैंने सारे आलूओं को छील लिया है। अब मैं भगोना रख दूंगी एक। मैंने भगोना इसलिए रखा हुआ है पतीला क्योंकि मैं थोड़े से ज़्यादा आलू बनाऊंगी। तेल को मैं पूरा भका भक गरम कर लूँगी क्योंकि हमने खुद से निकलवाया हुआ तेल है ना, तो इसमें स्मेल आती है। अब तेल धुआंधार गरम हो गया है, मैं इसमें जीरा डालूंगी और हींग। अब जीरा अच्छे से भुन जाएगा, फिर मैं इसमें सूखे मसाले ऐड करूंगी। हाँ, मठे के आलू में सूखे मसा-, सारे सूखे मसाले, धनिया, हल्दी, मिर्ची लेकर के और उसको पानी में घोल करके हम अच्छे से पकाएंगे। ऐसा करने से मसालों को पानी में घोल कर डालने से अच्छा टेस्ट आता है। ये मैंने अपनी मम्मी से सीखा हुआ है। तो सारे मसालों को हम उबलने देंगे। मसाले जब तक पानी, मसालों से तेल अलग नहीं हो जाएगा तब तक हम मसालों को पकाएंगे। और जैसे ही मसाला देखो पक रहा है, अभी धीरे-धीरे मसाले से तेल अलग होने लगेगा। मसाला अच्छे से पक चुका है। अब हमने जो आलू बॉयल, अ, छील के रखे हुए थे, हम हम उनको मैश करके और उनको इसमें मिक्स कर देंगे। आलूओं को मसाले में मिक्स कर देंगे। तो मैं आलूओं को मैश कर रही हूँ हाथ से। अ, आलू अब ठंडे हो चुके हैं इसलिए मैं इजीली इनको हाथों से मैश कर सकती हूँ। अब सारे आलू मैश हो गए हैं। अब मैं इनको मसाले में ऐड कर दूंगी। तब तक हमारा मसाले से अच्छी, एकदम बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। अब मैं सारे आलूओं को मसाले को थोड़ा चलाकर उसमें ऐड कर दूँगी। आलूओं को मसाले में अच्छे से मिक्स करने के बाद इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू को मसाले में अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि मसाले आलू में अच्छे से मिक्स हो सकें। अब मसाला मिल चुका है आलू में। अब मैं इसमें मठा डाल दूँगी। मठे के आलू में तो भाई मठा तो पड़ेगा ही। तो दही को थोड़ा सा पानी डालकर चला के मठा बना के और उसको इसमें ऐड कर दीजिए, चलाते रहिए और इसकी कंसिस्टेंसी देख करके इसमें आप और पानी भी ऐड कर सकते हैं। अभी देखो थोड़े से थिक लग रहे हैं ये, तो आप या तो चाहे तो दही में ही थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड कर लें। मैंने दही में नहीं किया था तो मैं अलग से पानी इसमें डाल रही हूँ। ये देखो अब ये बन चुके हैं ना बिल्कुल <laughs> मठे के आलू जैसे। अब हम इनको पकाएंगे। इनको बहुत पकाना होता है, बहुत मतलब मठे के आलू की स्पेशलिटी यही होती है कि इनको उबालो, जितना ज़्यादा टाइम ये उबलेंगे उतना ही इनमें अच्छा टेस्ट आता है। तो धुआंधार मेरे बस मठे के आलू उबले जा रहे हैं, उबले जा रहे हैं, उबले जा रहे हैं। <laughs> तो इनको कम से कम 20 मिनट हो चुका है उबलते हुए और देखो इनकी जो क्वांटिटी है वो भी कम हो चुकी है, काफ़ी पतीला आधा हो चुका है। जब ये पूरे उबल जाएं तब आप इनमें नमक ऐड कर दीजिएगा और गैस को बंद कर दीजिएगा। बन गए मठे के आलू। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर।